दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त प्रेम।
और मैं हूं अनीता।
दोस्तों, दिल्ली देश की राजधानी होने के कारण हम लोगों का अधिकतर यहां आना जाना लगा रहता है। प्राचीन काल से ही इस राजधानी में ऐतिहासिक, धार्मिक एवं पर्यटन महत्व के एक से एक बढ़कर एक स्थान मौजूद हैं। हम अपने चैनल देवभूमि एंड ट्रैवलर के माध्यम से इन तमाम जगहों की विस्तृत व सटीक जानकारी सरल भाषा में आप तक लाते रहते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। इसी क्रम में आज हम आपको दर्शन करवाने वाले हैं आस्था व सुंदरता की प्रतीक Shiv Murti Mahipalpur की। दोस्तों, Shiv Murti Mahipalpur के नाम से विख्यात इस स्थल का असली नाम मंगल महादेव बिरला कानन है, जिसका शाब्दिक अर्थ है समृद्ध भगवान शिव बाग, क्योंकि इसे धार्मिक स्थल के साथ साथ एक पर्यटक बाग के तौर पर भी विकसित किया गया है। यह स्थान साउथ दिल्ली के महिपालपुर में स्थित है तथा दिल्ली, गुरुग्राम, जयपुर को जाने वाले नेशनल हाईवे एट से लगा है। अतः यहाँ आसानी से पब्लिक ट्रांसपोर्ट से भी पहुँचा जा सकता है। यहाँ पहुँचने का नज़दीकी मेट्रो स्टेशन एरोसिटी है। धौलाकुआ से यहाँ की दूरी नौ किलोमीटर है। शिव मूर्ति के बाहर कार पार्किंग की जगह मिल जाती है, जो शिवरात्रि आदि के अवसरों पर पूरी तरह भर जाती है। इस परिसर में प्रवेश द्वार से पहले दाहिनी ओर चढ़ावे का प्रसाद काउंटर भी लगा रहता है। यह परिसर सुबह छः बजे से रात्रि दस बजे तक आम दर्शन के लिए खुला रहता है। मुख्य गेट से प्रवेश लेते ही देवों के देव महादेव पर नजर पड़ती है तथा नज़दीक जाकर इस अलौकिक मूर्ति को निहारने से साक्षात शिव के दर्शन हो जाते हैं। अपने हाथों में त्रिशूल व डमरू लिए भगवान शंकर की एक सौ आठ फीट ऊंची अलौकिक मूर्ति की स्थापना बिरला परिवार द्वारा की गई थी। इसका उद्घाटन महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर दिनांक दस मार्च उन्नीस सौ चौरानबे को भारत रत्न एवं पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी ने श्री सरल बसंत बिरला जी की उपस्थिति में किया था। इस अनूठी मूर्ति की डिजाइनिंग तथा बनाने का कार्य पिलानी राजस्थान के श्री मत्तूराम वर्मा ने किया था, जिनकी फाउंडेशन मत्तूराम आर्ट सेंटर की कई अनेक रचनाएं देश के कई और कोनों में भी अपनी छाप छोड़ चुके हैं। मुख्य गेट से शिव मूर्ति तक जाने के लिए सीधे पैसेज में जाकर थोड़ा सा नीचे उतरना पड़ता है, जहां पर भव्य शिवलिंग स्थापित है।
वहाँ पर आप शिवलिंग में जल या दूध चढ़ा सकते हैं। फूल मालाएं अर्पण कर आप पूजा अर्चना भी कर सकते हैं। शिवरात्रि और त्योहारों में यहाँ श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ती है। इसीलिए भीड़ को कम करने के लिए इसी परिसर में मुख्य गेट के बाईं ओर एक अन्य शिवलिंग की स्थापना भी की गई है, ताकि लोग वहाँ पर भी पूजा अर्चना कर सकें। शिवलिंग की पूजा के उपरांत आप सीढ़ी चढ़ते हुए महादेव के भव्य दर्शन कर सकते हैं। शिवरात्रि और त्योहारों के अवसर पर इस विशाल शंकर की जटाओं से निकलती गंगा रूपी जलधारा एक अनूठा एवं अद्भुत एहसास देती है। रात्रि के समय यहाँ की कलाकृतियों की चमक दमक देखने लायक होती है व मन को शांति मिलती है। भगवान शंकर की विशाल खड़ी मूर्ति की बाईं तरफ उनकी पत्नी माता पार्वती की अपने दोनों पुत्रों कार्तिकेय व गणेश के साथ अभय मुद्रा में बैठी भव्य प्रतिमा उनके तप एवं सांसारिकता का परिचय देती है तथा सभी का ध्यान आकर्षित करती है। भगवान शंकर की मूर्ति के दाहिनी ओर उनकी सवारी नंदी उनको हर पल निहारते हुए नजर आती है। यह परिसर लगभग पाँच एकड़ में फैला हुआ है। मंदिर परिसर में पहुंचने पर इसके बाएं भूभाग में माता जानकी एवं प्रभु श्री राम की लगभग तैंतीस फीट ऊंची उनके साक्षात दर्शन देते हुए मूर्ति स्थापित की गई है। परिसर के दाईं ओर प्रेम रस टपकाती राधा कृष्ण की भव्य मूर्ति सबका मन मोह लेती है। इसके नाम व उद्देश्य के अनुसार ही पूरे परिसर में मंगल बाग विकसित किए गए हैं, जिसमें तरह तरह के फूल खिले रहते हैं, जो यहाँ की सुंदरता में चार चांद लगा देते हैं। मंगल कानन लगभग सभी प्रकार के पेड़ पौधों से युक्त है, जैसे तुलसी, पीपल, आम, केला आदि। लोग यहाँ पर तरह तरह से आनंदित होते हैं। कोई भोले बाबा को निहारते हुए ध्यानमग्न रहते हैं तो कोई ढेर सारी फोटोग्राफी में। आजकल की बिजी लाइफ में रिलैक्स होने का यह एक उत्तम केंद्र भी है। इस परिसर के सामने से गुजरने वाले नेशनल हाईवे एट के अपोजिट में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। इसलिए इस परिसर के ऊपर से उतरते चढ़ते हवाई जहाज़ों को देखना एक एक्साइटिंग अनुभव देता है। कभी-कभी लगता है महादेव के दर्शन के लिए लोग जहाज यहीं उतारने वाले हैं।
इस परिसर में बुनियादी सुविधाएं जैसे washroom, shoe store, paid parking आदि भी उपलब्ध हैं। मंगल मंजूषा नाम से यहाँ पर किताबों, उपहारों एवं मूर्तियों की दुकान भी है। यहीं पर सत्संग हॉल भी बना हुआ है। लोग जनसेवा में यहाँ पर भंडारा आदि भी लगाते हैं। यहाँ की पूरी व्यवस्था को जय श्री चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा देखा जाता है। अब हम यहाँ से वापस लौटते हैं। हर हर महादेव। आशा है आस्था और मनोरंजन से समाई शिव मूर्ति की यह जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने जानने वालों को शेयर भी कर दें। कमेंट्स वाला बटन दबाकर अपनी राय ज़रूर दें। यदि आपने हमारे चैनल देवभूमि एंड ट्रैवलर्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और देखें एक से बढ़कर एक the best places to visit in Delhi. इसी के साथ विदा लेते हैं और जल्दी मिलते हैं देवभूमि एंड ट्रैवलर्स की एक नई रचना के साथ। हर हर महादेव। नमस्कार, गुड लक।